Indore के एक हॉस्पिटल में मोतियाबिंद के ऑपरेशन के बाद ग्यारह मरीजों की आंखों की रोशनी चली गई। कुछ मरीजों को एक आंख से तो कुछ मरीजों को दोनों आंखों से दिखाई नहीं दे रहा है।
अभी देख रहा कि नहीं?
नहीं दिख रहा कहीं।
कुछ भी नहीं दिख रहा है।
आपको बता दें कि ये सभी मरीज आठ अगस्त को राष्ट्रीय अंधत्व निवारण कार्यक्रम के तहत ऑपरेशन के लिए हॉस्पिटल में भर्ती हुए थे। उसी दिन इनके ऑपरेशन हुए। अगले दिन आंखों में दवाई डालने के बाद इन्फेक्शन हुआ और मरीजों ने हंगामा शुरू कर दिया। कई मरीज रोने लगे। डॉक्टर ने चेक किया तो बोले हमें सब कुछ सफेद दिख रहा है। कुछ ने बताया कि उन्हें सिर्फ काली छाया दिखाई दे रही है।
केस क्या, क्या बोला था आपने डॉक्टर को?
मैंने बोला था कि मेरी एक आंख है और मेरे के सोच समझ के ऑपरेशन करना ना तो नहीं करना, क्या कोई ना कोई मोतियाबिंद पक गया और चलो चलो बैठो बिगर आधार कार्ड से मैं कन्या ले आया और मेरी आंख चल गई। क्या करूं क्या कहूँ मैं?
दोनों आंख से नहीं दिख रहा? दोनों आंख से नहीं दिख रहा।
जांच के बाद डॉक्टरों ने माना कि इन्फेक्शन हो गया है, लेकिन वे ये नहीं बता सके कि इसकी वजह क्या है।
क्या हुआ आपके साथ?
बताया नहीं, ऑपरेशन कराने आए थे यहाँ पे। ऑपरेशन हुआ, उसमें कोई दिख नहीं रहा।
क्या हुआ?
ऑपरेशन के बाद में दिखता नहीं यार।
ऑपरेशन के बाद भी नहीं दिख रहा है?
हाँ।
ऑपरेशन करा था आपका?
बिल्कुल नहीं दिख रहा है।
आप पानी गया ना, पानी नहीं, खून गया।
अच्छा।
एक दिन दो दिन पानी गया।
इधर स्वास्थ्य विभाग ने घटना के बाद हॉस्पिटल का ओ टी सील कर दिया है और आंखों के ऑपरेशन पर पाबंदी भी लगा दी है।
एक प्राइवेट हॉस्पिटल की घटना है और इस घटना को मुख्यमंत्री जी ने संज्ञान में गंभीरता से लिया है। सारे जितने भी हमारे धार पर के पीड़ित लोग हैं उनको चोइथराम हॉस्पिटल इंदौर के में रेफर किया गया है। सारे की पहली प्राथमिकता आंखें कैसे बचे और दूसरा उनको पचास पचास हज़ार रुपया पर परिवार को मुआवजे के तौर पे कलेक्टर को निर्देश दे दिए गए हैं। इलाज भी सरकार कराएगी और साथ ही जिस हॉस्पिटल में घटना हुई उसके लाइसेंस निरस्त कर दिए गए हैं और ओ पी डी को चूँकि कार्रवाई करनी सील कर दी गई है और कोई लापरवाही की सज़ा जो कानून संवत मिलनी चाहिए मिलेगी। किसी भी परिवार के व्यक्ति की आंखें चली जाए और इतनी लापरवाही हो उन हॉस्पिटलों को मैं समझता हूं कि ये सरकार कमलनाथ की सरकार है।
सर, वो रामेश्वर।
जो आज आएगा यहाँ पे और।
रामेश्वर जी को हमने जिस दिन हमें संज्ञान में आया, मैं धन्यवाद देता हूँ एक अखबार और टीवी और पत्रकार जगत का जो लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है उसके जरिए मुझे संज्ञान में ये बात आई।
हाँ बैठा है, जल्दी आएगा। वो जो मुझे हमारे दादा ने बताया कि आप ये क्या करे।
मैंने मुझे जैसे ही पता चला उसके बीस मिनट के पहले पहले मैंने रामेश्वर से संपर्क करके उनसे अनुरोध किया कि आप आओ, सरकार आपके दोनों हाथों से खुला करके आपका सहयोग करना चाहती है, आप देश के असेट्स हैं। मैं समझता हूँ उनको हमने बुलाया है। पर साथ ही आज मुझे शिवराज सिंह जी का ट्वीट के पार्ट से पता चला कि वो उन्होंने भी कुछ अपने विचार रखे हैं। उनके विचार मध्य प्रदेश से प्रेम के, मध्य प्रदेश में के जनता मेरी भगवान है, उस संदर्भ के मध्य प्रदेश हर स्थान पर प्रथम आए इस भाव के, उन्होंने मुझे या हमारे मुख्यमंत्री जी को कोई राय नहीं दी, सीधे रिजिजू जी को दी।
हेलो, थोड़ी देर बाद बात करता हूँ।
तो मैं समझता हूँ उनका विचार हो सकता है अच्छा है, पर मध्य प्रदेश का रामेश्वर कहीं भी उसको सहायता मिले, मिलना चाहिए।
जांच के बाद कारण स्पष्ट होने पर कड़ी कार्रवाई की बात कही जा रही है। अस्पताल के नेत्र रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सुधीर महाशब्दे ने बताया कि संक्रमण का कारण अब तक पता नहीं चला है। अन्य विशेषज्ञ भी जांच कर चुके हैं। सैंपल भी जांच के लिए भिजवाए गए हैं। News desk.